अस्सलाम वालेकुम। तो चलिए आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और आज के इस वीडियो में हम लोग समझेंगे आप लोगों के ट्वेल्थ क्लास के कहकशां बुक का चैप्टर नंबर 29 जिसका नाम है क्वारंटीन। जी बिल्कुल, आप लोग सही सुने, चैप्टर का क्या नाम है? क्वारंटीन, जिसे मुझे आप लोगों को मिलाने की ज़रूरत नहीं होगी, आप लोग खुद से ही परिचित होंगे। इस कोरोना काल में आप लोग क्वारंटीन से क्या, लॉकडाउन, कर्फ्यू, दो गज दूरी, मास्क है ज़रूरी, इन सभी अल्फाजों से परिचित होंगे। ठीक है, तो अभी आप लोग क्वारंटीन का मतलब क्या जानते हैं कि कोरोना काल में अगर कोई व्यक्ति दूसरे स्टेट से, दूसरे शहर से आता है तो उसे 20 से 25 दिनों के लिए एक अलग कमरे में, अलग जगह पर रखा जाता है, उसी को कहते हैं क्वारंटीन। यही ना जानते हैं आप लोग। तो एग्जैक्टली उसको क्वारंटीन नहीं कहते हैं, उस जगह को क्वारंटीन कहते हैं जिस जगह पर उस व्यक्ति को, उस इंसान को रखा जाता है। ठीक है, तो इस चैप्टर में, ये जो चैप्टर है ये एक अफसाना यानी कि कहानी है, तो इस कहानी में भी लोगों को क्वारंटीन किया जा रहा है। ठीक है, और वो दूसरे बीमारी की वजह से। ये कोरोना काल में आप लोग जो अपनी रियल लाइफ में लोगों को क्वारंटीन होते हुए देखें, वो वो लोग क्वारंटीन हो रहे थे कौन सी बीमारी की वजह से? कोविड नाइन्टीन बीमारी की वजह से। लेकिन इस कहानी में लोग क्वारंटीन हो रहे हैं कौन सी बीमारी की वजह से? प्लेग नाम की बीमारी की वजह से। प्लेग की बीमारी बोलिए या फिर ब्लैक की बीमारी बोलिए, इंग्लिश में इसको ब्लैक डिजीज़ कहते हैं। तो प्लेग की बीमारी या फिर ब्लैक की बीमारी, तो जिन लोगों को ब्लैक की बीमारी हो जा रही है उन सभी लोगों को ले जाकर एक शहर से दूर जगह बनाया गया है, उन सभी लोगों को ले जाकर उस जगह पर रख दिया जा रहा है और वहीं पर उन लोगों का इलाज हो रहा है और उसी जगह को बोल दिया गया है क्वारंटीन। ठीक है, फ़र्क सिर्फ इतना है, मैं आप लोगों को फ़र्क बता दे रही हूँ कि अभी आप अपने रियल लाइफ में जो लोगों को क्वारंटीन होते हुए देखें इस कोरोना काल में, तो वो लोग जो है कोविड नाइन्टीन बीमारी की वजह से क्वारंटीन हो रहे थे और अलग-अलग व्यक्ति अलग-अलग जगह पर क्वारंटीन हो रहे थे। लेकिन इस कहानी में, इस चैप्टर में जो है लोग प्लेग से पीड़ित व्यक्ति, यानी कि जो इंसान, जिस इंसान को प्लेग की बीमारी हो गई है, उन सभी इंसान को शहर से दूर एक जगह बनाया गया है, उन सभी इंसान को ले जाकर उसी जगह पर रखा जा रहा है और वहीं पर उसका इलाज हो रहा है और उस जगह को बोल दिया गया है क्वारंटीन। सिर्फ फ़र्क सिर्फ इतना है। ठीक है, अभी आप लोग जो रियल लाइफ में देखें उसमें अलग-अलग व्यक्ति अलग-अलग जगह पर क्वारंटीन हो रहे थे और इस कहानी में सभी लोग जिनको प्लेग की बीमारी हो गई है उन सभी लोगों को एक ही जगह पर लेकर रखा जा रहा है शहर से दूर, जिसका नाम है क्वारंटीन। इतना याद रखिएगा। वैसे मैं इस चैप्टर को पढ़ाऊंगी, इस कहानी को मैं बताऊंगी, लेकिन सबसे पहले इस चैप्टर के राइटर मुसन्निफ़ के बारे में जानिए, जिनका नाम है rajendrasinghbedi। इस चैप्टर के राइटर लेखक कौन है? rajendrasinghbedi। इस कहानी को मैं आप लोगों को बताऊँगी। सबसे पहले ज़रूरी है जानना rajendrasinghbedi के बारे में, क्योंकि मुसन्निफ़ के बारे में ही ज़्यादा एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है। ठीक है, तो सबसे पहले मुसन्निफ़ के बारे में जानिए, फिर मैं आप लोगों को इस चैप्टर को पढ़ाऊंगी, इस कहानी को बताऊंगी। वैसे तो मैं बहुत सारी चीज़ें इस चैप्टर के बारे में आप लोगों को बता ही दी। ठीक है, तो rajendrasinghbedi की पैदाइश हुई है 1 सितंबर 1915 को लाहौर में। इनका जन्म कहाँ हुआ है? लाहौर में 1 सितंबर 1915 को। याद रखिएगा। इनके वालिद यानी कि इनके पिताजी का क्या नाम है? हीरा सिंह बेदी। rajendrasinghbedi के पिताजी का नाम हीरा सिंह बेदी और इनके माँ यानी कि वालिदा का नाम क्या है? शिवा देवी। ठीक है, याद रखिएगा। अब आगे बढ़िए, 1931 में लाहौर से मैट्रिक और 1933 में डीएवी कॉलेज लाहौर से इंटरमीडिएट, फिर बीए में दाखिला लिया। ठीक है, rajendrasinghbedi जो है वो 1931 ईस्वी में लाहौर से ही मैट्रिक का इम्तहान पास किए, 1933 ईस्वी में डीएवी कॉलेज लाहौर से इंटरमीडिएट यानी कि इंटर का एग्ज़ाम भी पास किए और उसके बाद उन्होंने बीए में दाखिला ले लिया, बीए में अपना एडमिशन करवा दिए। लेकिन बीए में उन्होंने पढ़ाई नहीं की, छोड़ दी पढ़ाई। और इनके अब्बू बोले थे कि पोस्ट ऑफिस में काम करो। इनके अब्बू का क्या नाम है? हीरा सिंह बेदी। तो इनके पिताजी बोले थे rajendrasinghbedi को कि पोस्ट ऑफिस में काम करो, तो rajendrasinghbedi बीए की पढ़ाई छोड़कर पोस्ट ऑफिस में काम करना, जॉब करना शुरू कर दिए। ठीक है, और आगे बढ़िए, 1934 में बेदी की शादी सोमावती से हुई। याद रखिएगा, 1934 में हुई थी rajendrasinghbedi की शादी किससे? सोमावती से। तालिब इल्मी के ज़माने में मोहसिन लाहौरी के नाम से लिखते थे, यानी कि rajendrasinghbedi जो है वो तालिब इल्मी के ज़माने में वो, वो स्टूडेंट लाइफ में थे, तो उस वक्त अपना नाम rajendrasinghbedi नहीं लिखा करते थे, उस वक्त वो अपना नाम यूज़ करते थे मोहसिन लाहौरी। अपना नाम क्या लिखते थे? मोहसिन लाहौरी। ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है, इस तरह से क्वेश्चन पूछा गया था कि rajendrasinghbedi अपने तालिब इल्मी के ज़माने में कौन सा नाम लिखा करते थे, तो ऑप्शन में दिया था मोहसिन लाहौरी, तो ये इसका राइट आंसर हो गया। ठीक है, तो मैं अभी ये इंपॉर्टेंट समझते हुए आप लोगों को बता दी, अभी के अभी माइंड में फिट कर लीजिए। क्या है rajendrasinghbedi के, जो rajendrasinghbedi है वो अपने तालिब इल्मी के ज़माने में कौन सा नाम यूज़ करते थे? तो मोहसिन लाहौरी, याद रखना है। ठीक है, और rajendrasinghbedi जो है इंटर में थे, इंटरमीडिएट की तैयारी वो कर रहे थे, तो उस वक्त इनकी माँ यानी कि इनकी वालिदा का क्या हो गया? इंतकाल हो गया, वो इस दुनिया से रुखसत हो गई। और ठीक इनके माँ के इंतकाल के 4 साल के बाद इनके पिताजी का भी क्या हो गया? इंतकाल हो गया, वो भी इस दुनिया से रुखसत हो गए। ठीक, चलिए आगे बढ़िए। 1943 में डाक खाने में मुलाजमत की, फिर 1948 में जम्मू रेडियो स्टेशन का डायरेक्टर बनाया गया। इसका मतलब तो आप लोगों को समझ में आ ही गया होगा कि rajendrasinghbedi जो है वो 1943 में डाक खाने में मुलाजमत की यानी कि जॉब किए, और फिर 1948 में जम्मू रेडियो स्टेशन के वो डायरेक्टर बन गए और वहाँ पर डायरेक्टर बनकर जॉब किया करते थे rajendrasinghbedi। आगे देखिए, अंग्रेजी में नज़में, उर्दू और पंजाबी में अफसाने और कई फिल्में भी कलमबंद किए।
rajendrasinghbedi जो है वो अंग्रेज़ी में नज़में यानी कि इंग्लिश में पोएम भी लिखे हैं, उर्दू और पंजाबी में उन्होंने अफसाना यानी कि कहानी भी लिखा है और उसके अलावा वो कई सारी फिल्में भी लिखे हैं rajendrasinghbedi। चलिए आगे बढ़िए। उन्हें पद्मश्री का खिताब, साहित्य अकेडमी अवार्ड और गालिब अवार्ड से नवाजा गया। rajendrasinghbedi को पद्मश्री का खिताब भी मिला है, साहित्य अकेडमी अवार्ड, गालिब अवार्ड से नवाजा गया। उनको ये सारी चीज़ें, ये सारे अवार्ड मिले हैं rajendrasinghbedi को। आगे देखिए कुछ अफसानवी मजमूए यानी कि कहानी का किताब आप लोगों के बुक में दिया गया है, जैसे कि दाना व दाम। ये जो दाना व दाम नाम का कहानी का किताब है ना, ये rajendrasinghbedi का सबसे पहला अफसानवी मजमुआ है यानी कि पहला कहानी का किताब है, याद रखिएगा। और क्वेश्चन पूछ देता है कि rajendrasinghbedi के पहले अफसानवी मजमुए का क्या नाम है और ऑप्शन में दे देगा दाना व दाम, तो दाना व दाम ही लगाना है क्योंकि rajendrasinghbedi का पहले कहानी का किताब का क्या नाम है, दाना व दाम। ठीक, आगे बढ़िए। कुछ और भी दिया गया है इनके कहानी की किताब का नाम, जैसे कि घरहन, कोखजली, अपने दुख मुझे दे दो, हाथ हाथ हमारे कलम हुए, मुक्तिबोध, ये सब क्या है, कहानी की किताब है जो कि rajendrasinghbedi ने लिखे हैं। इनके कुछ एक नावल का नाम दिया गया है जिसका नाम है एक चादर मैली सी, ये भी याद रखना है, ये भी इम्पोर्टेंट है, इस एग्जाम में क्वेश्चन पूछ देता है। आगे देखिए इनके ड्रामों के मजमूए यानी कि ड्रामा का किताब भी है जिसका नाम दिया है बेजान चीज़ें और सात खेल, ये दो ड्रामा का नाम है, याद रखिएगा। आगे देखिए उन्नीस सौ उनासी में, 1979 में बेदी पर फालिज का हमला हुआ और उन्नीस सौ चौरासी को मुंबई में वह इंतकाल कर गए। यानी कि उन्नीस सौ उनासी में rajendrasinghbedi को फालिज मारा और ठीक पाँच साल के बाद उन्नीस सौ चौरासी में मुंबई में ही rajendrasinghbedi का क्या हो गया, इंतकाल हो गया, वो इस दुनिया से रुखसत हो गए। तो ये हो गया rajendrasinghbedi के बारे में कुछ डिटेल्स जो आप लोगों को याद रखना है। अब चलिए मैं इस क्वारंटीन नाम की इस कहानी को, इस चैप्टर को मैं समझाती हूँ। पहले ले लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट। अब चलिए ज़रा इस कहानी को भी समझ लेते हैं। इसमें आप लोगों को इतना तो मालूम चल ही गया है कि इस कहानी क्वारंटीन नाम के अफसाने में प्लेग नामक बीमारी की बात की जा रही है, जिसको ब्लैक की बीमारी कहते हैं, और जिसको भी प्लेग नामक बीमारी हो जा रही है उसको ले जाकर शहर से दूर दूसरे जगह पर रख दिया जा रहा है, वहीं पर उसका इलाज हो रहा है और उस जगह को कहते हैं क्वारंटीन। ठीक है, तो ये जो प्लेग नामक बीमारी है ये पूरे शहर में फैली हुई है। ठीक है, इस कहानी में बिल्कुल उसी तरह जिस तरह आप अपने रियल लाइफ में देख रहे हैं कि पूरी दुनिया में कोरोना वायरस फैला हुआ है, ठीक है, बिल्कुल उसी तरह इस कहानी में भी ये प्लेग नाम की जो बीमारी है वो फैली हुई रहती है। जिस तरह कोरोना वायरस एक आदमी से दूसरे आदमी में फैल रहा है, एक इंसान से दूसरे इंसान में फैलते जा रहा है, बिल्कुल उसी तरह ये प्लेग नाम की बीमारी रहती है ना, एक इंसान से दूसरे इंसान में फैलती चली जाती है। और यहाँ पर ये कोविड नाइन्टीन बीमारी कोरोना वायरस से हो रही है और बिल्कुल उसी तरह इस कहानी में प्लेग नाम की बीमारी जो है वो किससे हो रही है, चूहों से हो रही है, ठीक है। और ये जो प्लेग नाम की बीमारी है ये कोविड नाइन्टीन बीमारी से भी बहुत ज़्यादा डेंजर है, बहुत ज़्यादा घातक खतरनाक है, समझ जाइएगा। उस शहर के लोग जो है प्लेग नाम की बीमारी का नाम सुनकर ही थर थर काँप उठते हैं, ठीक है। इतना डेंजर है ये प्लेग नाम का बीमारी, कोविड नाइन्टीन से भी खतरनाक है, कभी ये प्लेग ना आ जाए, ठीक है। तो ये प्लेग नाम की बीमारी जो है इस इसका नाम सुनकर ही पूरे शहर के लोग थर थर काँप उठते थे, इतना ये डेंजर और ख़तरनाक था प्लेग नाम का बीमारी। और इससे भी खतरनाक था वो क्वारंटीन नाम का जगह, जहाँ पर प्लेग से पीड़ित व्यक्तियों को ले जाकर रखा जाता था। वहाँ पर जितने भी लोग थे सब प्लेग से पीड़ित थे, सबको प्लेग नाम का ये बीमारी हो गया था और इसीलिए वहाँ पर कोई भी जाना पसंद नहीं करता था। वहाँ का माहौल एकदम गंदा हो गया था, एकदम खतरनाक वहाँ क्वारंटीन नाम का जगह हो गया था। वहाँ पर कोई भी जाने से थर थर कांपता था। अब लोग प्लेग से कम लेकिन उस क्वारंटीन से ज़्यादा डरते थे, ठीक है। वहाँ के जो लोग थे, मरीज़ थे, वो दूसरे मरीज़ को अपने सामने मरते देखकर ही खुद मर जाया करते थे, ठीक है। वहाँ पर कोई भी जाना पसंद नहीं करता था। शहर के लोगों को अगर प्लेग की बीमारी भी हो जाती थी ना तो वो डर से नहीं बताते थे, क्योंकि उनको क्वारंटीन में ले जाकर चला लेकर जाया जाएगा, ठीक है। इसलिए वो डर से नहीं बताते थे कि मुझको क्वारंटीन में लेकर चले जाएंगे लोग, ठीक है। इतना खतरनाक वो क्वारंटीन नाम का जगह बन गया था, ठीक है। और इसी कहानी में जो मरकज़ी किरदार है यानी कि मेन कैरेक्टर है वो है विलियम भागो। ये भागो नाम का जो है ये एक नौकर रहता है जो कि ये सारी चीज़ों को भुलाकर वो सिर्फ मदद करना चाहता है। और इसीलिए विलियम भागो इतना डेंजर, वो जो क्वारंटीन है इतना ख़तरनाक होने के बावजूद भी जो है विलियम भागो वहाँ पर जाकर साफ़ सफाई का काम करता है, झाड़ू पोछा लगाता है, ठीक है, नालियाँ साफ़ करता है। ये सारा काम जो है भागो उस क्वारंटीन नाम के जगह पर जाकर करता है जहाँ पर लोग जाने से थर थर कांपते हैं। जब लोग इनसे पूछते हैं कि तुम्हें डर नहीं लगता भागो जाकर तुम वहाँ पर काम करते हो, तो भागो पता है क्या बोलता कि इंसान का पहला फ़र्ज़ होता है कि दूसरों की मदद करना। अगर इंसान दूसरों की मदद करते करते मर जाए तो इससे बड़ी खुशी की बात और हो ही नहीं सकती। इसीलिए मैं दूसरों की मदद करना चाहता हूँ, ठीक है, लोगों की मदद करना चाहता हूँ और मैं अपनी ज़िंदगी जो है बिता दूँगा लोगों की मदद करते करते, ठीक है। इतना साफ दिल और नेक इंसान ये रहता है भागो, एकदम सीधा साधा, ठीक है। और ये रोज़ जाकर उस क्वारंटीन नाम के जगह पर साफ़ सफाई का काम करता था, क्योंकि इसको मालूम था अगर प्लेग भागेगा तो साफ़ सफाई से ही भागेगा। प्लेग नाम की बीमारी जो ख़त्म होगी वो साफ़ सफाई से ही ख़त्म होगी। और भागो जो है वो उस क्वारंटीन नाम की जगह पर जाकर साफ़ सफाई का काम किया करता था, ठीक है। और उसी में जो है एक डॉक्टर थे जिनका नाम है रेवरेंड मोंतलाबे, ठीक है। बहुत अजीब टेढ़ा मेढ़ा नाम है, लेकिन मैं इनको डॉक्टर ही बोलूँगी, बार बार इनका नाम लेना अच्छा नहीं होगा ना। तो ये डॉक्टर जो है वो उस क्वारंटीन में जितने भी मरीज़ हैं उनको आ, मतलब इलाज करते हैं।
लेकिन फिर भी ये अपने आप में बहुत सेफ्टी रखते हैं, इलाज करते और फिर शाम को रात को अपने घर जाते तो वो क्या करते हैं कि राम बालक साबुन से अपना हाथ धोते थे, ठीक है, और जर्म्स को मार देने वाली क्या करते हैं, पानी से गरारे किया करते हैं ये डॉक्टर साहब। उसके अलावा मतलब ये सेफ्टी अपने आप को देते थे कि मुझको भी प्लेग की बीमारी ना हो जाए, क्योंकि इनको प्लेग के मरीज़ को ही देखना रहता है, तो ये अपने आप को बचाने के लिए ये सब करना ही पड़ेगा। तो राम बालक साबुन से धोते थे अपना हाथ, जर्म्स को मारने वाली पानी से गलाला गरारे किया करते थे। उसके अलावा ये गर्म कॉफ़ी, बहुत ही गर्म, पेट जला देने वाली गर्म कॉफ़ी या फिर ब्रांडी पी लिया करते थे डॉक्टर साहब, ताकि इनको प्लेग की बीमारी ना हो, ठीक है, क्योंकि इनको पूरा दिन मरीज़ों को ही, प्लेग के मरीज़ों को ही देखना रहता था, ठीक है। तो एक दिन क्या हुआ कि डॉक्टर साहब जो है वो बहुत ज़्यादा ब्रांडी पी लिए और हुआ क्या कि वो ब्रांडी जो है दिमाग पर चढ़ गया, इनका नब्ज़ घोड़े की तरह दौड़ने लगा, इनके पेट में पूरा आग लग गई, मतलब वो गैस बन गई, ठीक है, और मतलब इनको अब शक हो गया कि मुझको भी प्लेग की बीमारी हो गई है, ठीक है, और बहुत ज़्यादा मतलब पागलों की तरह हरकत करने लगे। लेकिन जैसे जैसे वो ब्रांडी का नशा उतरा तो डॉक्टर साहब को लगने लगा कि हाँ भाई चलो मुझे प्लेग की बीमारी नहीं हुई है, ठीक है। तो एक दिन हुआ क्या, इस तरह जो भागो है वो अपना साफ़ सफाई का काम करता और डॉक्टर साहब जो है वो मरीज़ का इलाज करने का काम करते। एक दिन हुआ ये कि विलियम भागो की पत्नी, वाइफ का ही प्लेग नाम का बीमारी हो गया, ठीक है। अब विलियम भागो दौड़ा दौड़ा अपनी पत्नी को लेकर आया और डॉक्टर साहब से बोला कि मेरी बीवी को प्लेग की बीमारी हो गई है, इसको इलाज कीजिए। लेकिन जो डॉक्टर साहब जो है ये इलाज करने से मना कर देता है, इलाज नहीं करता है डॉक्टर साहब, बहुत ही यहाँ पर बेवकूफ़ी वाला काम करता है। और जब ये इलाज नहीं करता है तो विलियम भागो की वाइफ यानी कि उनकी पत्नी का इंतकाल हो जाता है। और उस वक्त उनका जो छोटा बच्चा रहता है वो अपनी माँ के सीने से लिपट कर बहुत ही रोता है, ठीक है। और ये देखकर तब डॉक्टर को एहसास होता है कि मुझे इसकी वाइफ की इलाज कर देनी चाहिए थी। इसको बहुत ज़्यादा अफसोस, अपने आप पर शर्म आता है जब उसकी बीवी मर जाती है तो। तो अब डॉक्टर को ये मतलब डर सताने लगता है, इसको लगता है कि अब विलियम भागो जो है गुस्सा हो गया है, कल से साफ़ सफाई का काम करने नहीं आएगा। लेकिन अगले दिन डॉक्टर देखकर चौंक जाता है, क्योंकि जो जिस तरह रोज़ विलियम भागो साफ़ सफाई का काम करता था, बिल्कुल उसी तरह उस दिन भी वो तैयार होकर आकर साफ़ सफाई का काम, झाड़ू पोछा, नालियों में दवा छिड़कने का काम किया करता था, कर रहा था। तो ये देखकर डॉक्टर साहब चौंक गए और फिर उनको जाकर पूछना ही पड़ा। वो पूछे कि तुम्हारी बीवी का इंतकाल हो गया, मैंने तुम्हारी बीवी को मतलब इलाज भी नहीं की, लेकिन फिर भी तुम ये सारे काम कर रहे हो और साफ़ सफाई का काम कर रहे हो, क्यों? ठीक है। तो पता है विलियम भागो क्या बोला कि मौत तो एक दिन सबका फिक्स है, सबको एक ना एक दिन मर ही जाना है, तो क्यों ना अपनी ज़िंदगी में कुछ अच्छा काम कर कर मरा जाए। और इसलिए मैं चाहता हूँ कि मैं साफ़ सफाई का काम कर कर मैं अपना योगदान दूँ इस प्लेग नाम की बीमारी को भगाने के लिए, ठीक है। मैं भी तो एक दिन मर जाऊँगा और आप जिस तरह मेरी बीवी की इलाज नहीं कर पाए उस दिन मेरा भी इलाज नहीं कर पाएंगे, तो इसलिए मैं चाहता हूँ कि मरने से पहले कुछ अच्छा काम कर लूँ, ठीक है। और ये कहकर विलियम भागो अपना काम करने लगा।
इस तरह विलियम भागो जो है वो रोज़ काम किया करता, रोज़ साफ़ सफाई का काम किया करता, और डॉक्टर को तो खुद पर शर्म आई ही थी तो वो रोज़ इलाज किया करते थे, ठीक है। और इस तरह मामला चलते ही गया और एक दिन ऐसा आया कि इस प्लेग नाम की बीमारी पर काबू पा लिया गया, यानी कि प्लेग नाम की बीमारी को उस शहर से ख़त्म कर दिया गया। और ये सिर्फ इसलिए हुआ था क्योंकि भागो जो है वो साफ़ सफाई का काम किया करता था, वही साफ़ सफाई किया करता था, नालियों में वो दवाएँ छिड़कता था और इसी की वजह से प्लेग नाम की बीमारी ख़त्म हुई, क्योंकि प्लेग नाम की बीमारी को ख़त्म करने का एक ही तरीका था साफ़ सफाई, जो कि भागो किया करता था, ठीक है। तो जब ये प्लेग नाम की बीमारी जो है पूरे शहर से जड़ से ख़त्म हो गई, ठीक है, इस पर काबू पा लिया गया, तो एक तरह से सभा बुलाया गया, खुशी के तौर पर, एक तरह से जलसा नहीं बोला जाता है तो आ, मतलब सभा बुलाया गया जिसमें डॉक्टर भी थे, वज़ीर भी आए थे, ठीक है। वज़ीर मतलब ये तकरीरें दे रहे थे कि मैंने इक्यावन लोगों को इलाज करने के लिए भेजा और इक्यावन लोगों जो जो प्लेग से पीड़ित थे उन पर काबू पा लिया गया, वो अब ठीक है। और डॉक्टर साहब की बहुत तारीफ़ हुई और डॉक्टर साहब जो है वो डॉक्टर से वो लेफ्टिनेंट कर्नल बन गए, यानी कि डॉक्टर साहब को लेफ्टिनेंट कर्नल बना दिया गया, ठीक है। तो यहाँ पर जो डॉक्टर साहब कुछ भी नहीं किए, ठीक है, उनको मतलब तरक्की हासिल हुई, वो डॉक्टर से लेफ्टिनेंट कर्नल बन गए, ठीक है। और यहाँ पर जो है विलियम भागो वो कोने पर खड़े होकर वो सारा बात सुन रहा था, जो कि विलियम भागो की वजह से ही वो प्लेग नाम की बीमारी ख़त्म हुई थी जड़ से, ठीक है। तो सभा ख़त्म हुई, जलसा ख़त्म हुआ और डॉक्टर साहब गुजर रहे थे तो देखे कि विलियम भागो खड़ा है, तो विलियम भागो को देखते ही वो रुक गए। विलियम भागो बोला कि डॉक्टर साहब बधाई हो, आपके वजह से प्लेग नाम की बीमारी ख़त्म हो गई है, ठीक है। और ये सुनकर डॉक्टर साहब को अपने आप पर बहुत ज़्यादा शर्म आई, क्योंकि वो जानते थे कि ये जो प्लेग नाम की बीमारी है वो भागो की वजह से ही ख़त्म हुई है, क्योंकि वो साफ़ सफाई का काम किया करता था, ठीक है। तो बोले डॉक्टर साहब भागो से कि देखो कोई नहीं जानता, दुनिया नहीं जानती कि तुम्हारे वजह से ही ये प्लेग नाम की बीमारी को जड़ से ख़त्म किया गया है, लेकिन मैं जानता हूँ, ठीक है। और यहीं पर जो है आप लोगों का ये कहानी ख़त्म किया जाता है। विलियम भागो को आप लोगों को लग रहा था कि लास्ट में कुछ मिलेगा, ऐसा कुछ नहीं हुआ। विलियम भागो जैसे पहले साफ़ सफाई का काम किया करता वैसे अभी भी साफ़ सफाई का काम किया करता है। और जो डॉक्टर है जो कि कुछ नहीं किया, वो सिर्फ इलाज करता था, वो उसको लेफ्टिनेंट कर्नल का दर्जा मिल गया। तो इसी के साथ ये चैप्टर जो है कंप्लीट होता है। अब चलिए ज़रा इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर को हम लोग फटाफट कर लेते हैं और मैं आप लोगों को देखिए निकाल लेती हूँ। हाँ, तो स्टार्ट होता है आप लोगों का सवाल, आप बताएं इसे। सबसे पहला सवाल है, क्वारंटीन अफसाने में किस वबा का जिक्र है? क्वारंटीन नाम की इस कहानी में किस बीमारी का जिक्र है? तो वो है प्लेग नाम की बीमारी, जिसको ब्लैक की बीमारी भी कहते हैं, ठीक है। दूसरा सवाल है, चूहों से बचने की तलकीन करने वाले इश्तहार के उन्वान में लोगों ने किस बात का इजाफा किया?
ये प्लेग नाम की बीमारी से बचने के लिए एक नारा मतलब पूरे शहर के लोगों ने लगाया था। वो नारा था ना चूहा ना प्लेग, यानी कि ना चूहा रहेगा ना प्लेग की बीमारी होगी। लेकिन ये जो क्वारंटीन नाम का जगह था ये बहुत ज़्यादा डेंजर हो गया था, तो उसमें एक और शब्द बढ़ा दिया गया कि ना चूहा ना प्लेग ना क्वारंटीन, यानी कि ना चूहा रहेगा ना प्लेग की बीमारी होगी ना क्वारंटीन जाना पड़ेगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ना चूहा ना प्लेग और ना क्वारंटीन, ना क्वारंटीन का इजाफा किया गया है, ठीक है, बढ़ाया गया है। तीसरा सवाल है, क्वारंटीन अफसाने के किरदार डॉक्टर का असूल नाम क्या है? ठीक है, ये जो क्वारंटीन नाम के अफसाने में ये किरदार हैं डॉक्टर, इनका क्या नाम है? तो रेवरेंड मोन्तालाबे, ठीक है। चार नंबर सवाल है, क्वारंटीन अफसाने में सफाई का काम करने वाले भागो का पूरा नाम क्या है? भागो का नाम है पूरा नाम विलियम भागो, ठीक है। पाँच नंबर सवाल है, भागो के घर प्लेग से किसकी मौत हुई? तो भागो के घर जो है प्लेग से उनकी बीवी की मौत हो गई। छः नंबर सवाल, क्वारंटीन को दोज़ख किसने कहा है? तो क्वारंटीन को दोज़ख जो है विलियम भागो ने कहा है। लेकिन उस दोज़ख भले ही कहा है विलियम भागो ने, लेकिन वहाँ पर वो जाकर साफ़ सफाई का काम किया करता था, ठीक है। सात नंबर सवाल है, वबा पर काबू पाने के बाद डॉक्टर को कौन सा अहदा हासिल हुआ? वबा पर, उस बीमारी पर, प्लेग के नाम की बीमारी पर जब काबू पा लिया गया तो डॉक्टर को कौन सा अहदा, कौन सा पोस्ट मिला जी? तो वो मिला लेफ्टिनेंट कर्नल का, ठीक है। आठ नंबर सवाल है, बेदी के पहले अफसानवी मजमुए का नाम बताइए। यहाँ पर rajendrasinghbedi के पहले अफसानवी मजमुए यानी कि पहला कहानी का किताब का नाम बताना है, ठीक है। तो मैं आप लोगों को बताई थी ना, अभी तो बोर्ड मिटा दी हूँ, यहाँ पर लिखी थी पहले अफसानवी मजमुआ और मैं बताई थी कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। और देखिए क्वेश्चन पूछ भी दिया है, बेदी के पहले अफसानवी मजमुए का नाम दाना व दाम शायद है। आप लोग पीछे वीडियो को पीछे कर कर देख लीजिएगा कौन सा बताई थी, दाना व दाम ही था शायद, ठीक है। चलिए नौ नंबर और लास्ट सवाल है, क्वारंटीन अफसाने का मरकज़ी किरदार कौन है? इस क्वारंटीन नाम के कहानी का मरकज़ी किरदार कौन, कौन है, मेन कैरेक्टर? तो वो है विलियम भागो, ठीक है। तो इसी के साथ चैप्टर नंबर 29 जो है वो क्वेश्चन आंसर के साथ कंप्लीट होता है। कोई भी कंफ्यूजन हो इस चैप्टर से रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। जो कुछ भी मैं समझाई समझ में आया और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर तो बनता है। वीडियोस को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।